Everyone and welcome back to the channel. So guys, अगर आप एक ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि internship सर्च कर रहे हैं, साथ में आपकी प्रेफरेंस ये है कि आप गवर्नमेंट के साथ में internship करना चाहते हैं, गवर्नमेंट का एक्सपोजर अपने internship में आप लेना चाहते हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है, बिकॉज इस वीडियो में एक बहुत अमेजिंग internship मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ में होने वाली है, paid internship होने वाली है। सो, सारी डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। सो मेक श्योर कि वीडियो को आप कंप्लीट देखना, बिकॉज अगर आप वीडियो को कहीं से भी मिस करेंगे तो हो सकता है कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप मिस कर दें। सो वीडियो को कंप्लीट देखना, चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर लेना। सो गाइज, यहाँ पे जो internship आ रही है वो आ रही है MEA की तरफ से, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर की तरफ से। अब मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर जो है ये टू टर्म में internships जो है वो लेकर आता है। सो फर्स्ट टर्म जो होता है वो होता है अप्रैल टू सितंबर का, एंड जो सेकंड टर्म होता है वो होता है अक्टूबर से मार्च का। सो, अभी जो internships यहाँ पे स्टार्ट होंगी वो अप्रैल टू अक्टूबर के बीच में स्टार्ट होंगी। एंड ये जो internship है इसके एप्लीकेशन जो है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन की डिटेल मैं वीडियो के एंड में डिस्कस करूँगी। सो लास्ट डेट जो अप्लाई करने की वो फोर्टीन ऑफ जनवरी 2024 है। सो, आपको 14 जनवरी से पहले पहले अप्लाई करना है। इवन आपको ट्राई करना है, जैसे आप ये वीडियो देख रहे हैं आप डायरेक्टली इसके लिए अप्लाई कर दें। और एप्लीकेशन भेजने का प्रोसेस जैसे कि मैंने कहा वीडियो के एंड में है, तो वो भी आप बिल्कुल स्किप मत करना। तो गाइज ये जो MEA की internship है ये पेड होने वाली है, इसमें टेन थाउजेंड रुपीज़ Stipend आपको मिलता है, साथ में सर्टिफिकेशन मिलता है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से अप्रूव्ड होता है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि आपको एक्चुअली में आपकी internship में करना क्या होता है, सो जैसे कि आप जानते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर जो है वो एक्सटर्नल अफेयर से रिलेटेड पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स पे काम करती है। सो बेसिकली यहाँ पर जो काम आपका होगा वो रिसर्च से रिलेटेड हो सकता है, रिपोर्ट से रिलेटेड हो सकता है, एनालिसिस से रिलेटेड हो सकता है। सो, जो इनके प्रोसीजर होगा, जो इनकी पॉलिसीज होंगी, उन पर जो है आपको इनको असिस्ट करना होगा। जो भी पर्टिकुलर एचओडी आपको मिलेंगे उनको आपको असिस्ट करना होगा। सो, ये काम आपका रहने वाला है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें, सो, सो अगर आप अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप अपने फाइनल ईयर में हैं, अपनी ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में, तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हैं तो आपके आपके कोर्स का पार्ट होना चाहिए, दैट मीन्स आपके कोर्स में internship करना जो है वो मैंडेटरी होना चाहिए, तभी आप इसके लिए जा पाएंगे। अदरवाइज नॉर्मल ग्रेजुएट आप हैं, आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं तो आप जा सकते हैं, किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन कर रहे हैं या कर चुके हैं आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट जो है वो 25 ईयर्स है। सो थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2024 तक भी अगर आप 25 के हो रहे हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जैसे कि मैंने कहा दो टर्म्स में यहाँ पर internship होती है, तो हर टर्म में थर्टी थर्टी इंटर्न्स जो है उनको हायर किया जाएगा। सो अभी ये जो टर्म है इसमें थर्टी इंटर्न्स को यहाँ पर हायर किया जाएगा। अब यहाँ पे जो internship का टेन्योर है वो वन मंथ से थ्री मंथ्स के बीच में हो सकता है। सो वन मंथ से लेकर थ्री मंथ्स तक की internship यहाँ पर आपको मिल सकती है।
गाइज आपको स्क्रीन पर कुछ स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज दिख रहे हैं। सो अगर आप इन स्टेट्स में या फिर यूनियन टेरिटरीज में रहते हैं तो आप यहाँ पर जो है इस internship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक और अमेजिंग बेनिफिट ये है कि जब आप यहाँ पे शॉर्टलिस्ट हो जाते हैं, सेलेक्ट हो जाते हैं और आप internship करने के लिए जाते हैं, तो ये internship जो आपकी दिल्ली में होगी। सो दिल्ली में जब आप internship करने के लिए जाते हैं तो आपके स्टेट कैपिटल से दिल्ली तक की जो फ्लाइट होगी उसका इकोनॉमी क्लास का फेयर जो है वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। सो that means आप फ्लाइट से आ सकते हैं, जो पेमेंट आप करेंगे उसका रियम्बर्समेंट आपको यहाँ पर मिल जाता है। सो ये internship है जो कि MEA के साथ में मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के साथ में अवेलेबल है। अब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया डेडलाइन क्या है इसके अप्लाई करने की। अब मैं क्विकली आपको बता देती हूँ कि यहाँ पर आपको अप्लाई कैसे करना है। सो एक लिंक दे रही हूँ मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आपको MEA की वेबसाइट दिखेगी, वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन का बटन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर आपको अपना आईडी क्रिएट करना है, अपने आप को रजिस्टर करना है। सो जब आप अपनी आईडी वहाँ पे क्रिएट करेंगे तो आपकी ईमेल आईडी पे एक वेरिफिकेशन लिंक जाएगा, उस लिंक पे फिर आप क्लिक करेंगे एंड अपनी ईमेल आईडी को वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के बाद में वहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में आपका एक फॉर्म ओपन होगा, उस फॉर्म में आपकी पर्सनल, एजुकेशनल, एप्लीकेशन डिटेल्स और डॉक्यूमेंट से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर फिल करनी है। एंड लास्ट में आप आपके एप्लीकेशन फॉर्म का ओवरव्यू देख सकते हैं एंड उसके बाद में आप उसको जो है सबमिट कर सकते हैं। सो इस तरीके से इसका एप्लीकेशन प्रोसेस रहेगा। अब गाइज यहाँ पर अप्लाई करने के बाद में आपका एक आपका प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा एंड उसके बाद में आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा। एंड सो यहाँ पर आपको प्री और पर्सनल इंटरव्यू गो थ्रू करना होगा। सो गाइज आई होप ये वीडियो जो मैंने आपके साथ में आज शेयर की डेफिनेटली आप में से बहुत सारे व्यूअर्स को हेल्प करेगी, स्पेशली उन लोगों को जो कि गवर्नमेंट के साथ में internship करना चाहते हैं। एंड गाइज आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को आगे शेयर करना, इवन चैनल को आगे शेयर करना, बिकॉज चैनल पर मैं आपके साथ में लेटेस्ट government internships लेकर आती हूँ, सो that आप लोगों को यहाँ से बेनिफिट हो। बहुत सारे स्कॉलरशिप्स लेकर आती हूँ, इंटरव्यू प्रिपरेशन भी लेकर आती हूँ। ऑल्सो अगर आपकी कोई सजेशन है, आप चाहते हैं किसी टॉपिक पर मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आऊँ, तो वो आप मुझे comment बॉक्स में बताना, मैं, मैं उसको प्रेफरेंस देकर उस टॉपिक पर आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आऊँगी। एंड कोई क्वेरी है तो वो भी आप मुझे comment बॉक्स में बता सकते हैं। So guys, I'll see you soon with a new and informative video. Till then, take care and keep supporting me.